हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो स्नोफूट चानल आज हम बनाने जा रहे हैं वेट लॉस रसिपी, हल्दी मखाना, स्पाइसी और स्वीट तो चलिए शुरू करते हैं मखाना रसिपी बनाना तो मखाना रसिपी बनाने के लिए यहां पर हम लेंगे मखाना यह 100 ग्राम मखाना है यानि कि एक बूल मखाना इसको हम अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे तो मखाना वेट लॉस के लिए बहुत ही फाइदेमंद होता है फ्रिंट्स अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया है और वीडियो पसंद आया है तो सब्सक्राइब जरूर से कीजिए बेल आइकान को प्रेस करना मत बुलिया ताके आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके यह देखे हमने मखाना को 2-3 मिनिट तक भून लिया है इसको हमने अलग से बोल में निकाल लेंगे तो यहां पर हम दो तरीके का मखाना बना कर आपको बताएंगे एक स्वीट और एक स्पैसी तो स्वीट मखाना में हम दालेंगे आपल के पीसस आप अपने पसंद का कोई भी फ्रूट दाल सकते हैं इसके बाद दालेंगे हम 4 बादाम फ्रेंट्स आप हमें शेशल मिडिया प्लाटफार्म पर भी फालो कर सकते हैं यहां पर हमने सबसे के बींच को बिगो के रखा था इसको एक स्पून दालेंगे इसके बाद दालेंगे आधा कब दूद्ध इसके बाद दाल लीजी एक टेबल स्पून शहद सुबा के वगत मखाना खाने से बहुत ही फैदा रहता है वेट लौस में बहुत फैदा होता है तो यहां पर देखी इंस्सेंट सूट मखाना रेडी हो गया है अब चलिए बनाना शुरू करते हैं इसके लिए यहां पर हमने दाल लिया है एक आनियन, एक टमाटर, थोड़े से कोरियांडर के पते, इसके बाद दाल दीजिए आधा टेबल स्पून नमक, आधा टेबल स्पून ब्लैक पेपर पॉडर, और यहां पर हम दालेंगे 50 ग्राम कर्ड, इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए, और यह हो गया स्पैसी मखाना रेडी, यह देखा आपने इंस्टेंटली स्पैसी मखाना भी रेडी हो गया है, तो आप इसको ब्रेकफास में यूज़ कर सकते हैं, तो फ्रेंड्स आपको अगर हमारा चैनल पसंद आया है, तो लाइक जरूर से कीजिए, फ्रेंड्स और फैमली के साथ शेयर जरूर कीजिए, और कमेंट सेक्शन में हमें बताइए कि हमारा वीडियो कैसा लगा, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू,